सत्संग के 19वें भाग को प्रारंभ करते हैं। एक साधक ने maharshi raman से पूछा कि महर्षि, गुरु का आशीर्वाद न सही, पर यदि उनसे प्रोत्साहन भी ना मिले तो उससे निराशा होती है, तब क्या करें? तो महर्षि ने कहा, यह केवल अज्ञान ही है। यह खोज आवश्यक है कि निराशा आदि किसे हुई है। सुषुप्ति के पश्चात उत्पन्न अहम भाव का भूत ही ऐसे संकल्पों का शिकार बनता है। गाढ़ी निद्रा में उस व्यक्ति को यह सब व्यथित नहीं करता था। अब जागृत अवस्था में इससे दुखी कौन होता है? सुषुप्ति की अवस्था ही सहज अवस्था के समान है। उसको यही खोजना एवं जानना होगा। परंतु महर्षि बिना प्रोत्साहन के उत्साह नहीं रहता। क्या ध्यान करते समय व्यक्ति को किसी प्रकार की शांति का अनुभव नहीं होता? अगर होता है तो यह प्रगति का चिन्ह है। निरंतर अभ्यास द्वारा यह शांति अधिक गहन तथा अधिक दीर्घकालीन होती जाएगी। इससे लक्ष्य की प्राप्ति भी होगी। श्रीमद् भगवद गीता के चतुर्दश अध्याय के अंतिम श्लोकों में गुणातीत का वर्णन है। यही अंतिम अवस्था है। इससे पूर्व की अवस्थाएं अशुद्ध सत्व, मिश्रित सत्व तथा शुद्ध सत्व हैं। इनमें से जब राजस एवं तमस दबा देते हैं तब अशुद्ध सत्व है। मिश्रित सत्व अवस्था में सत्व यदा कदा प्रकाशित होता रहता है तथा शुद्ध सत्व राजस तथा तमस को दबा लेता है। इस क्रमानुगत अवस्थाओं के बाद गुणातीत अवस्था का प्रादुर्भाव होता है। महर्षि, मन को एकाग्र किए बिना जो हमारे कार्य हैं वो संतोषजनक रूप से संपादित नहीं किए जा सकते। तो यह कैसे हो कि मन आध्यात्मिकता में स्थिर भी रहे और कार्य भी साथ में चलते रहें? मन जागृत अवस्था में प्रतीत होता है, जो केवल आत्मा का प्रक्षेप मात्र है। गाढ़ी नींद में तुम नहीं कहते कि तुम किसके पुत्र हो। जैसे ही तुम जागते हो तो तुम कहते हो कि तुम अमुक तथा अमुक हो तथा इसके पुत्र हो, एवं जगत को मान्यता देते हो और इसी प्रकार अन्य बातें कहने लगते हो।
जगत लोक मात्र है। लोकः लोक्यते इति लोकः, जिसकी अनुभूति हो वही लोक है, अर्थात जगत है। कौन सा चक्षु इसे देखता है? वह चक्षु अहंकार है, जो समय समय पर उदय होकर लुप्त होता रहता है। पर तुम स्वयं सदैव रहते हो, जो कि आत्मा हो। अतः जो अहंकार के परे है वही चैतन्य है, आत्मा है, तुम्हारा निज स्वरूप है। मन गाढ़ी नींद में विलीन होता है, नष्ट नहीं होता। जो विलीन होता है वही पुनः उदय होता है। यह ध्यान में भी संभव है, किंतु यदि मन को नष्ट कर दिया जाए तो वह पुनः उदय नहीं होगा। योगी का आवश्यक लक्ष्य मन को समाप्त करना है, लय करना नहीं। ध्यान की शांति में मन लय हो जाता है, किंतु यह पर्याप्त नहीं है। मन को अन्य पूरक साधनाओं द्वारा नष्ट करना होगा। कुछ व्यक्ति साधारण संकल्प लेकर समाधि में गए और दीर्घकाल के उपरांत भी पुनः उसी विचार के धुन में जागृति में आए। इस अवधि में संसार में अनेक पीढ़ियाँ व्यतीत हो चुकी थी। ऐसे योगी ने अपने मन को नष्ट नहीं किया था। मन को नष्ट करना उसे आत्मा से किंचित भी पृथक न मानना है। इस क्षण भी मन नहीं है, इस सत्य को जान लो। यदि दैनिक क्रियाकलापों में नहीं तो फिर कैसे इस सत्य को जानोगे? ये स्वतः ही होते रहते हैं। यह जान लो कि इनका प्रेरक मन यथार्थ नहीं है, बल्कि काल्पनिक है, जो आत्मा से उत्पन्न होता है। इसी प्रकार मन नष्ट किया जा सकता है। महर्षि फिर मन को नष्ट करके आत्मा की अनुभूति कैसे करें? प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन में प्रत्येक क्षण आत्मा का अनुभव कर रहा है, परंतु जैसी आकांक्षा है उस प्रकार आत्मा का अनुभव नहीं हो रहा है हमें। हाँ, वर्तमान अनुभव विपरीत है, वास्तविकता से भिन्न है। जो नहीं है उसे भ्रमवश जो है उससे युक्त कर लिया जाता है। तो महर्षि फिर आत्मा को जाने कैसे हम? आत्मा की अंतर में खोज नहीं होती। खोज तो अनात्मा की ही हो सकती है। केवल अनात्मा का ही लोप हो सकता है। आत्मा सदैव स्वयं प्रत्यक्ष होने से स्वयं अपने आप में प्रकाशित होगी। आत्मा को अनेक नामों से कहा जा सकता है।
आत्मा, ईश्वर, कुंडलिनी, मंत्र इत्यादि, इनमें से किसी को भी अपना लो और आत्मा व्यक्त हो जाएगी। आत्मा से भिन्न ईश्वर नहीं है। इस समय कुंडलिनी मन के रूप में प्रकट हो रही है। मन के मूल को खोजने पर कुंडलिनी प्रकट होती है। मंत्र के जप से अन्य विचारों का लोप होकर मंत्र पर ध्यान केंद्रित होता है। अंततः मंत्र आत्मा में विलय होकर आत्मरूप प्रकाशित होता है। महर्षि, फिर आत्मज्ञान हेतु गुरु की आवश्यकता कब तक रहती है? जब तक हल्का है तब तक भारी की आवश्यकता रहती है। अर्थात जब तक लघु है तब तक गुरु की आवश्यकता रहती है। लघु का कारण है स्वयं आरोपित किंतु भ्रम से अपने आप को सीमित कर देना, इसलिए तुम लघु हो गए और जब तक तुम लघु हो तुम्हें गुरु की आवश्यकता रहेगी। तुम अपने आप को लघु मानना छोड़ दो, इस सत्य को जान लो, तब तुम्हें गुरु की आवश्यकता नहीं रहेगी। ईश्वर आराधना के फलस्वरूप उनसे दृढ़ भक्ति प्राप्त होती है, जिससे समर्पण होता है। भक्त के समर्पण के फलस्वरूप ईश्वरीय कृपा गुरु के रूप में व्यक्त होती है। गुरु जो वास्तव में ईश्वर ही है, भक्त का मार्गदर्शन कर बताता है कि ईश्वर तुम्हारे अंदर है और वह आत्मा है। इससे मन अंतर्मुख हो जाता है और अंततः साक्षात्कार होता है। आत्मानुभव करने की अवस्था तक साधन की आवश्यकता है। तब आत्मा का स्वतः प्रकाशित होना आवश्यक है, अन्यथा आनंद पूर्ण नहीं होगा। इस सहज अवस्था की प्राप्ति तक कुछ न कुछ प्रयास आवश्यक है। महर्षि, इन प्रयासों से हमारे सांसारिक जीवन की संगति नहीं बैठती। तुम क्यों विचार करते हो कि तुम क्रियाशील हो? तुम्हारे यहाँ आने का पूरा उदाहरण लो। तुम घर से बैलगाड़ी में चले, रेल में बैठे, रेलवे स्टेशन पर उतरे, वहाँ बैलगाड़ी में बैठे, स्वयं को इस आश्रम में पाया। किसी के पूछने पर तुम कहते हो कि तुम अपने शहर से पूरा मार्ग चलकर यहाँ आए हो। क्या यह सत्य है? क्या वास्तविकता यह नहीं कि तुम जैसे थे वैसे ही रहे और समस्त मार्ग वाहन ही तय करते रहे? जिस प्रकार उस कार्य को भी तुम भ्रांतिवश अपने स्वयं का कार्य मान लेते हो, उसी प्रकार अन्य कार्यों के लिए भी ऐसा ही समझो। वे स्वयं तुम्हारे नहीं हैं, वे ईश्वरीय कार्य हैं।
महर्षि अगर ऐसा समझेंगे तो इसका परिणाम हमारे मन में एक शून्यता आ जाएगी, निरर्थकता आ जाएगी और कार्य की ठीक-ठीक प्रगति नहीं होगी। इस शून्यता तक पहुंच जाओ पहले, तब मुझसे बात करना। महर्षि ऐसा कहा जाता है कि ज्ञानियों का दर्शन आत्म साक्षात्कार में सहायक होता है। हाँ, सहायक बिल्कुल होता है। क्या आपके पास मेरी वर्तमान यात्रा मुझे वह प्राप्त नहीं करवाएगी? क्या प्राप्त करना है तुम्हें? किसको प्राप्त करना है? पहले विचार तो करो, अनुसंधान तो करो। ये संशय किसको उदय होते हैं? ये संशय, संकल्प, विचार कहां से उठते हैं? इस स्रोत को खोज लो, तुम्हारे सारे संशय लुप्त हो जाएंगे। महर्षि साक्षात्कार के लिए पहली सीढ़ी क्या है? साक्षात्कार पहले से ही है। संकल्प रहित अवस्था ही वास्तविक अवस्था है। साक्षात्कार जैसा कोई कार्य नहीं है। क्या कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे आत्मा की अनुभूति न हो? क्या कोई अपने स्वयं के अस्तित्व को अस्वीकार करता है? साक्षात्कार करने का अर्थ होगा कि दो आत्माएं हैं, एक साक्षात्कार करने वाली, दूसरी का साक्षात्कार होता है। वो जो पहले से साक्षात नहीं है उसका साक्षात किया जाता है। एक बार अपने स्वयं का अस्तित्व स्वीकार कर लेने के पश्चात यह किस प्रकार संभव है कि हम अपनी आत्मा को न जानें? महर्षि मन के कारण ऐसा हो सकता है। ऐसा ही है। यह मन ही तो बीच में खड़ा होता है और हमारे आनंद पर पर्दा डालता है। अपने अस्तित्व का हमें कैसे भान होता है? यदि तुम कहो कि अपने चारों ओर जगत के कारण, तो तुमको यह मालूम कैसे कि तुम गहन निद्रा में भी थे? तो महर्षि इस मन से मुक्त कैसे हो हम? क्या मन स्वयं को मारना चाहता है? मन स्वयं को नहीं मार सकता। इसलिए तुम्हारा कर्तव्य है कि मन का वास्तविक स्वरूप जानो, तब तुम्हें ज्ञात होगा कि मन है ही नहीं। आत्मा की प्राप्ति होने के बाद मन कहीं नहीं रहता। आत्मा में दृढ़ रहने पर किसी को मन की चिंता की आवश्यकता नहीं है। महर्षि सूक्ष्म शरीर क्या है? क्या स्वप्न में तुम्हारी देह नहीं होती? क्या वह देह शैया पर लेटी देह से भिन्न नहीं होती? ऐसे ही सूक्ष्म शरीर होता है। महर्षि मृत्यु के बाद क्या हम रहते हैं? क्या स्थूल देह के अंत के पश्चात सूक्ष्म शरीर बचा रहता है?
जिस प्रकार स्वप्न में अनेक नवीन अनुभव प्राप्त करके तुम जाग जाते हो, उसी प्रकार स्थूल देह के अंत के बाद अन्य देह मिलती है और इसी प्रकार चलता रहता है।